आदाब, नमस्कार। Guftgoo प्रोग्राम में आप सभी का इस्तकबाल है और आज हमारे साथ मौजूद हैं एक ऐसी शख्सियत जिन्होंने अपनी लगन और हुनर की बदौलत कामयाबी का सफ़र तय किया, जो भरतनाट्यम का एक जाना माना नाम है, गीता चंद्रन।
गीता चंद्रन क्लासिकल डांस का एक ताबिंदा सितारा। पाँच साल की उम्र से इन्होंने भरतनाट्यम सीखना शुरू किया और इसमें महारत हासिल की। अपने रक्स, अदाकारी और आवाज़ की बदौलत इन्होंने वो मकाम हासिल किया जिसका लोग ख्वाब देखते हैं। इनका कहना है कि इन्होंने भरतनाट्यम सीखा ही नहीं बल्कि जिया भी है। यही वजह है कि आज वो हर खास आम के दिल में वो जगह बनाने में कामयाब रहीं जिसकी मिसाल कम ही देखने को मिलती है। अपनी कड़ी मेहनत और सच्ची लगन की वजह से इन्होंने नाम कमाया और इनकी खिदमात का एतराफ़ करते हुए इन्हें बहुत सारे एजाज़ात भी दिए गए, जिनमें पद्मश्री काबिल ज़िक्र है। एक कलाकार होने के साथ ही ये एक बेहतरीन गुरु भी हैं और क्लासिकल डांस को प्रमोट करने के लिए इन्होंने नाट्य वृक्ष नाम से इदारा भी कायम किया है, जहां बच्चे डांस सीखने आते हैं। भरतनाट्यम के अलावा कर्नाटक संगीत में भी माहिर गीता चंद्रन की शख्सियत के कई पहलू हैं और वो एक कोरियोग्राफर, थिएटर आर्टिस्ट, फिल्म और टेलीविज़न की नुमाया शख्सियत के तौर पर भी जानी जाती हैं और इनका यही जुदा सा अंदाज इनकी कामयाबी और मकबूलियत की कहानी बयान करता है।
बहुत बहुत इस्तकबाल है आपका।
आदाब, और बहुत अच्छा लग रहा है कि मुझे Guftgoo में बुलाया गया है और आपसे बात करने का मौका मिला।
मुझे भी बहुत खुशी हो रही है। गीता जी, भरतनाट्यम का आप जाना पहचाना नाम है, दुनिया भर में आपके चाहने वाले हैं और आज हम अपने Guftgoo की शुरुआत यहीं से करते हैं। आपका ये सफ़र कहाँ से शुरू हुआ और कुछ ऐसी बातें जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहें।
पाँच साल की थी मैं जब मेरी माँ मुझे एक फॉर्मल डांस क्लास में ले गई, मेरी पहली गुरु श्रीमती स्वर्ण सरस्वती से नृत्य सीखने के लिए। और तब कुछ पता नहीं था और कुछ ऐसा कोई प्लानिंग भी नहीं था कि मैं बड़ी होके नृत्यांगना बनूँगी या मेरी माँ का भी ऐसा कोई इरादा नहीं था। लेकिन उनका ये हमेशा मानना रहा कि जो भी सीखो उसको अच्छे से सीखो, अच्छे गुरुजन के पास जाके शास्त्रोक्त तरीके से सीखो। तो मुझे लगता है संगीत भी मैंने शुरू किया, आठ साल की उम्र से मैंने संगीत, कर्नाटक संगीत सीखना शुरू किया। और अ, घर में ऐसा माहौल था कि हमेशा वो एलपी रिकॉर्ड्स बजती रहती थी, क्योंकि संगीत का तो माहौल था ही घर में। लेकिन मैं पहली ऐसी फैमिली मेंबर थी जिसने नृत्य को चुना और नृत्य सीखना शुरू किया। तो मुझे लगता है कि ज़ाहिर सी बात है घर में बहुत इसके लिए, इसको लेके एक्साइटमेंट था और मेरे both both my parents were very supportive और हर क्लास के बाद घर आती थी तो माँ और पिताजी दोनों बैठ के पूछते थे कि भाई आज क्या सीखा तुमने, क्या किया, तो करके बताना पड़ता था। और हाँ, तो एक इन्वॉल्वमेंट फैमिली के तरीके तरफ से भी बहुत था। और ये मेरे ख्याल से संगीत या नृत्य जो भी सीखता उसके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि प्रोत्साहन उस उस समय में बहुत चाहिए है।
बहुत।
और अ, हमारे घर में किसी ने संगीत और नृत्य को प्रोफेशनली नहीं लिया था, तो बहुत ही पढ़ाकू किस्म का फैमिली था <laughs> जो सब कुछ बहुत पढ़े लिखे, कोई आईआईटी तो कोई मेडिकल कॉलेज, ऐसे लोग थे, तो पढ़ाई पे बहुत एम्फेसिस भी था।
हम्म हम्म।
लेकिन उसके साथ सभी को आर्ट्स की तरफ भी बहुत रसिक थे सब लोग। संगीत के कार्यक्रम में जाना, नृत्य के कार्यक्रम में जाना, तो ये सब हमारा चलता रहता था। और मैं दो साल की उम्र से ही मैं, मेरी माँ कहती थी कि माँ के साथ जाती थी, कभी सो जाती थी, कभी थोड़ा उठ के देख लेती थी, फिर तो ताल डालती थी। तो ये सब बचपन से अनायास जो है सीखते गए हम लोग। तो मुझे लगता है एक माहौल बहुत इम्पोर्टेंट है, फैमिली फैमिली का जो एक बैकग्राउंड है और जो एक सिस्टम है।
ये तो है, हाँ।
तो ये नृत्य का सीखना, संगीत का सीखना कुछ अलग नहीं था, यानी कि ग्रो ग्रोइंग अप ईयर्स में ये एक स्पॉन्टेनियस तरीके से हम लोग सीखते गए। ऐसा नहीं सोचा कि ये बहुत एक महान चीज़ हम लोग कर रहे हैं या ऐसा कुछ नहीं था, अनायास करते गए साथ में। और बहुत रेजिमेंटेड था उस टाइम में, ये जो चैनल्स और सोशल मीडिया ये सब कुछ भी नहीं था।
हम्म हम्म। यस, हाँ। था नहीं।
तो सुबह उठ के रियाज़ करके स्कूल जाना, फिर वापस आना, फिर म्यूज़िक क्लास या डांस क्लास जाना, फिर वापस आना, फिर पढ़ाई करना, काफ़ी एक सेट सा एक रूटीन था।
रूटीन।
तो मुझे लगता है काफ़ी सीखने में भी उस तरीके से ये नहीं था कि प्रेशर नहीं था कि आप इतने साल सीख लिए तो अब इसको क्या करेंगे, स्टेज में कब जाएंगे, ये सब पूछने का हक भी नहीं बनता था गुरुजन के साथ। वो बताएंगे कब आप तैयार होंगे और कब। आज के दौर में हम देख रहे हैं कि काफ़ी इसको लेके आज आज डांस क्लास शुरू किए तो कल स्टेज पे नृत्य, ये सब होता नहीं था उस टाइम में।
हम्म।
और और सीखना सीखना और सिखाना जो था वो पैशन ड्रिवन था, ये नहीं था कि गोल ओरिएंटेड जैसे होता था।
यस।
तो प्रोसेस एंजॉय करते जाते थे, उसके उससे कुछ निकल के आता है तो बहुत बढ़िया है, नहीं निकल के आता तो you are richer by the process.
वैसे आपने गणित ऑनर्स किया है, एडवर्टाइजिंग की भी पढ़ाई की है और भरतनाट्यम, कैसे मुमकिन ये सब एक साथ कैसे?
अ, मुझे लगता है कि टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है और ये मेरी माँ ने मुझे बहुत जल्दी सिखा दिया था कि हर चीज़ का एक समय होना चाहिए और उस समय में वही चीज़ करना चाहिए, तो सब कुछ पॉसिबल रहता है।
ज़रूर, हाँ। सही, हम्म,
तो मुझे लगता है कि आजकल हम लोग कहते हैं कि चलो कोई बात नहीं, बाद में कर लेंगे, ये नहीं था। तो एक एक तरीके से बहुत स्ट्रक्चर्ड डे होता था और पूरे गोल्स बनते थे, वीक में क्या करना है, मंथ में क्या करना है, तो बहुत ही स्ट्रक्चर्ड हम लोग करते हैं। तो इसीलिए मुझे लगता है कि हर चीज़ का एक एलोकेटेड टाइम, तो उसके वजह से पढ़ाई भी हो जाती थी और नृत्य भी, उसकी साधना भी हो जाती थी, संगीत का भी हो जाता था।
बचपन की कुछ यादें, वो पल जो आपने माता-पिता के साथ बिताए।
बहुत सारी यादें हैं, स्कूल की भी यादें हैं।
हम्म हम्म।
जब कुछ भी फंक्शन होता था तो आ, मेरे को ही बुलाया जाता था और मैं काफ़ी एक सेलिब्रिटी <laughs> तभी हो गई थी कि ये नृत्य करती है। तो अच्छा भी लगता था क्योंकि किसी चीज़ पे आप काम कर रहे हैं तो उस उसकी जब सराहना होती है तो उसके लिए आपको पॉइंट्स मिलते हैं, तो अच्छा ही लगता है। और पिताजी तो एक बार याद है कि कॉस्ट्यूम आया नहीं था और उस दिन कार्यक्रम था और पिताजी बेचारे पूरे टाइम टेलर के साथ बैठ के पूरा ख़त्म करके छः साढ़े छः के प्रोग्राम थे तो जस्ट दस मिनट पहले पापा कॉस्ट्यूम लेके हॉल में पहुँचे और ये सब बहुत कमिटेड थे।
रियली।
जो कमिटमेंट पेरेंट्स की होती है किसी भी आर्टिस्ट को बनाने में, मुझे लगता है वो बहुत। और माँ तो हमेशा बहुत ज़्यादा नर्वस रहती थी प्रोग्राम के पहले, तो हम बैक स्टेज में बैठ के हमेशा <laughs> घबराती थी, पता नहीं क्या करेगी, ठीक से हो जाए, कैसे हो जाए।
मतलब कौन ज़्यादा नर्वस था? तो नर्वस माँ ज़्यादा होती थी, आप होते थे?
तो मेरे से ज़्यादा तो न, तब तो नर्वसनेस बचपन में तो किसी को नर्वसनेस इतनी होती नहीं थी ना, पता ही नहीं था क्या था।
पता क्या हो रहा है।
हाँ, मज़े से अपना करके चले जाना है। तो तैयार कर कराने में भी माँ लगी रहती थी, तो उस सब में बहुत मज़ा आता था। और माँ बहुत इन्वॉल्व थी हर चीज़ में और बहुत सारा उन्होंने बहुत किया मेरे लिए, मेरे लर्निंग और मेरे पूरे प्रोसेस ऑफ, जिसकी वजह से मुझे ये कुछ सब कुछ करना आसान लगा उस तरी उस तरीके से because वो सपोर्ट जो था वो बहुत इनवैल्यूएबल था।
हम्म रियली ये माँ बाप का सपोर्ट बहुत ज़रूरी होता है कहीं तक पहुंचने के लिए।
बिल्कुल।
वैसे नाट्य वृक्ष नाम की आपकी एक संस्था भी है, उसके बारे में कुछ बताएं, क्या है वो?
हाँ जी। मैं जो मैंने टीचिंग में जब आई, मैं बहुत जल्दी मैंने टीचिंग शुरू कर दिया था क्योंकि मेरे गुरु गुरु बोलते थे कि टीचिंग करोगे तो क्लैरिटी आएगी, अपने समझ बढ़ती है जब आप टीच करते हो।
हम्म।
तो मैं उन उनके संस, उनकी संस्था में उनको असिस्ट करने लग गई थी बहुत जल्दी।
हम्म।
और फिर थोड़े दिन बाद उन्होंने कहा क्यों नहीं तुम अपना क्यों नहीं शुरू कर लेती। तो तब तो मुझे लगा कि कैसे मैं इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी लूँ टीचिंग करने की। नहीं, उन्होंने कहा नहीं शुरू करो, मैं पीछे से तुम्हें सपोर्ट करूँगा।
है।
तो फिर मैंने शुरू किया। अब मेरे ख्याल से ऑलमोस्ट 27-28 इयर्स हो गए मैं टीचिंग कर रही हूँ। और ये एक ड्रीम था क्योंकि मुझे लगा कि शास्त्रीय नृत्य सिर्फ केवल हाथ पैर चलाने का नाम नहीं है, ये एक पूरी एक लाइफस्टाइल है, एक पूरी एक पूरा जीवन लग जाता है इसको सीखने में, सिखाने में।
रियल।
तो मुझे लगा कि मैं जब स्कूल गई थी या मेरा जब बचपन रहा और बाद के जो बच्चे आए, बहुत फ़र्क हो गया था लाइफस्टाइल में। तो मुझे लगा कि बहुत सारी चीज़ें जो हम प्रिज्यूम कर लेते थे कि घर में ये मिल जाता है, जैसे नानी दादी आपको कहानी सुना रही हैं या गाना आप अनायास आप सीख रहे हैं, अपने आप ही आप सुन सुन के कानसेन बन रहे हैं, वो सब नहीं हो रहा था जब मैं सिखाना मैंने शुरू किया। तो मुझे लगा कि वो जो गैप है in terms of mythology, philosophy, religion, पढ़ना, बुक्स पढ़ना, स्टोरीज सीखना, म्यूज़िक, पोइट्री, ये सब छूट रहा था कहीं पे। तो ये सब हमने नाट्य वृक्षा में सिखाया बच्चों को और इस सब की जो खूबसूरती है उसके बारे में चर्चा करते थे और उसको बहुत किताबें उनको देते थे पढ़ने के लिए, ताकि एक होलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग कल्चर के ऊपर डेवलप हो। ये नहीं है कि आप नृत्य सीखे हो केवल दो परफॉर्मेंस कर लिए तो आप उसी में बहुत खुश हैं, ये नहीं है। पूरी तरह से इसको समझना और इंटरडिसिप्लिनरी जो नेचर है इसका, म्यूज़िक के लिए पोइट्री जानना ज़रूरी है और नृत्य के लिए ये दोनों जानना ज़रूरी है और इस सब के लिए जो जो सोर्स है वो शास्त्र हैं, उनको जानना ज़रूरी है। और ये सब कहाँ से निकला, मंदिरों को जानना, टेम, टेम्पल आर्किटेक्चर को जानना, तो सब कुछ रिलेटेड है हमारे यहाँ। और इस सब का जो एक अंडर करंट है वो है रस। जब तक रस नहीं है तो ये सारी चीज़ें बेकार हैं। तो आप हाथ तो ऐसे रख सकते हैं, बहुत ये करेक्ट भी होगा, लेकिन उसमें जब तक आप जान नहीं डालेंगे तो वो एक हस्तमुद्रा ही रह जाएगा। उसमें जो रस निकल के आता है वो जब आप वो डालते हैं, वो इमोट इमोशन जो डालते हैं उसमें, उससे निकल के आता है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। सो नृत्य सिखाना भी कुछ आसान काम नहीं है क्योंकि इसमें सब जो है बहुत पैशन की ज़रूरत है और बच्चों में जो फायर है उसको इग्नाइट करना, मेरे ख्याल से अगर आपने वो कर दिया तो लाइफ लॉन्ग वो उस चीज़ को बहुत खुश होके करेंगे।
गीता जी, आपने कर्नाटक संगीत में भी महारत हासिल की है, तो हम चाहेंगे कि आपको सुना दें और कुछ बताएं कि ये क्या है।
अ, हमारे यहाँ दो संगीत की विधाएं हैं, अ, हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूज़िक और कर्नाटक म्यूज़िक।
हम्म,
और अ, दक्षिण भारत की जो शैलियाँ हैं उनमें सब कर्नाटक म्यूज़िक ही गाया जाता है नृत्य के लिए। तो अ, ये माना जाता है कि आप एक अच्छी नृत्यांगना जब नहीं बन सकती जब तक कि आप संगीत नहीं जानती, क्योंकि उसी उसी के बेस पे ये पूरा जो अ, भरतनाट्यम का ट्रेडिशन है वो अ, चलता है। तो अम, अ, मेरे गुरुजन भी यही कहते थे कि संगीत की जो बारीकियां हैं उनको समझना ज़रूरी है और फिर उसको नृत्य में ढालना ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है। तो जो एक संगीत के रूट को जानता है और उसकी बारीकियों को जानता है वो एक अम, बेहतरीन कलाकार बन सकता है। और नृत्य में जो उसके भाव भंगिमाएँ होती हैं वो बहुत ही ऑथेंटिक और बहुत नुआंस्ड जिसे कहते हैं अ, वो होता है।
हम्म, हम्म।
अम, अब गाने के लिए क्या गाऊं? अ, <clears throat> नृत्य का ही एक छोटा सा गा लेती हूँ। वनजाक्ष निन्ने नम्मिति वनज आक्ष निन्ने नम्मिति वनज आक्ष निन्ने नम्मिति नामीदय कृप जूडर सनकदि मुनि सन्नुत पाद स्वामी स्वामी श्री वेणु गोपाल देव स्वामी श्री वेणु गोपाल देव वनज आक्ष निन्ने
जितनी खूबसूरती से आप गाती हैं वो समझ आ रहा था कि आप कितना फील करके कितना खुश होके गा रहे थे, वो एक्सप्रेशन मैं महसूस कर रही थी आपको देख के। वाकई आपने ये बहुत ही मुश्किल है कि म्यूज़िक और वो दिन दोनों लेके साथ चलना।
मेरी माँ हमेशा मुझे एक म्यूज़िशियन बनाना चाहती थी, तो उनको लगता था कि मैं डांस और म्यूज़िक दोनों साथ में परस्यू करूँ, लेकिन दोनों अपने आप में बहुत फुल टाइम करियर्स हैं, तो मुश्किल था। तो मैं अपने स्टूडेंट्स के लिए गा लेती हूँ, क्लास में गा लेती हूँ, तो गाना तो चलता ही है।
बहुत दिख रहा था मैं।
<laughs>
आपने वैसे सो मेनी जर्नी इस नाम से एक किताब भी लिखी है, उस बारे में कुछ बताएं।
अ, इतनी सारी ट्रैवलिंग और इतने सारे प्रोग्राम्स मैं और इतने गुरुजन से इतना कुछ सीखा था, तो मुझे लगा था कि मेरी अगली पीढ़ी के लिए, अपने स्टूडेंट्स के लिए कुछ तो छोड़ के जाना चाहिए, जो मेरा अनुभव रहा है और मेरी जो जर्नी रही है उसके बारे में। तो बात तो हम करते ही हैं और सिखाते हैं बच्चों को, लेकिन जब एक किताब आप लिखते हो तो वो आप छोड़ के जाते हो उनके लिए। तो उसमें वही है कि मेरी जो जर्नी रही है, मेरे पहले गुरु के साथ मेरा उनके सानिध्य में क्या मैंने सीखा, कैसे सीखा, क्योंकि सीखने की सिखाने की विधि भी बदलती रहती है पीढ़ी दर पीढ़ी, क्योंकि बच्चे बदलते हैं, एटीट्यूड बदलता है, लोग बदलते हैं, लाइफस्टाइल बदल रहा है।
हम्म हम्म।
तो मैंने सोचा उसको डॉक्यूमेंट करना, किस तरीके से हम लोगों ने सीखा, इतने एक स्ट्रिक्ट माहौल में सीखा, समय की कोई पाबंदी नहीं रहती थी और जाने का टाइम था, आने का कोई टाइम नहीं रहता था। कैसे बाकी सीनियर्स को देख के हम इंस्पायर होते थे क्लास में, हर बार अपनी क्लास होती थी, फिर सीनियर्स की क्लास होती थी, हम बैठ के देखते थे उसको, ताकि हमें पता लगे कि कैसे हमें कहाँ किस तरीके से हमें अपने आप को बेटर करना है। और फिर चलते चलते छोटे बच्चे हमारे से जो जूनियर्स आते थे उनको हम सिखाते भी थे थोड़ा बहुत, तो ये पूरा चलता था क्लास में। तो ये सब जो डॉक्यूमेंट करते थे, फिर हमारे टूर्स में क्या क्या हमने सीखा, कैसे कैसे लोगों से हम मिले, और फिर एक नृत्य में जो एक सिंबलिज्म है, आप क्या हस्त मुद्रा क्यों यूज़ करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, उसके बारे में भी मैंने उसमें काफ़ी डॉक्यूमेंट किया।
डिटेल।
और एक स्टेज तक जो जो हुआ था उसको सब मैंने डॉक्यूमेंट किया। तो मुझे और उस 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 दौर में ऑडियंस कैसी थी और क्या-क्या परफॉर्मेंसेस हम करते थे उसको भी डॉक्यूमेंट किया, क्योंकि परफॉर्मेंस भी बदलती रहती है समय के हिसाब से, ऑडियंस के हिसाब से, स्पेस के हिसाब से, आ, क्या कह रहे हैं और कैसे कह रहे हैं ये भी बदलता रहता है। तो वो एक एक समय का जो था उसको सब मैंने डॉक्यूमेंट किया।
अगर भरतनाट्यम के कुछ भाव देखने को मिल जाए तो क्या बात।
<laughs> अब एक सिंपल एक चीज़ ले लीजिए, कमल।
हम्म हम्म। कम
आप कमल कैसे दिखाएंगे?
I think like this.
तो ये तो हमारे हाथ जब खुलते हैं तो ऐसे खुल जाते हैं कि जैसे ऐसे आप दिखाओगे तो ये उतना इफ़ेक्टिव नहीं लगता है जितना कि एक स्टाइलाइज्ड तरीके से आप उसको खोलें।
समथिंग राइट राइट खिलता हुआ।
फिर ये कमल है, एक और कमल का इंटरप्रिटेशन हो गया, और ये कमल है, आप देखते हैं लीफ के ऊपर कैसे कमल है।
ओ।
फिर ये कमल है नीचे तक जो जाता है, कमल ऐसे भी दिखाते हैं। और जब वो पूरा खिला नहीं होता है तो वो एक बर्ड के तौर पे ये भी दिखाते हैं। तो एक कमल के कितने सारे तरीके हो गए आप देख रहे हैं।
तरीके
तो मुझे लगता है कि यही है कि नृत्य के एक एक लेयर्स जो होते हैं वो आप अब नृत्य इसी को कमल कमल नयन जिसे कहते हैं। तो जैसे मैंने अभी गाया था वनजाक्ष, वनज कमल को ही कहते हैं।
वनज।
तो वनजा अक्ष, फिर क्या हुआ, वनजा, कमल के जो पेटल्स होते हैं, अक्ष, तो तरीके अलग-अलग होते हैं। एक ही लाइन को लेके हम बहुत बार उसको गाते रहते हैं और उसकी जो डिस्क्रिप्शन होती है वो अलग-अलग हस्त मुद्रा को लेके उसको और सुंदर कैसे दिखाया जाता है और तरीके किस तरह अलग-अलग हो सकते हैं। अब आँख जो है वो चंचल भी हो सकते हैं, वो बहुत दया, दया और दया जब कृष्ण को दिखाते हैं तो देखते ही दया, दयापूर्ण है दृष्टि। तो अलग-अलग तरीके के वर्च्यूज़ जो हैं, आँखों की जो वर्च्यूज़ हैं, और कभी तो बहुत शैतान, वनजा आ जाओ मेरे पास आओ, <laughs> तो एक आईज को लेके ही एक वनजाक्षा लोटस आइड है, लेकिन लोटस आई में क्या-क्या एक्सप्रेशन हो सकता है। कभी तो वही, वही आँखें जो है वो दुष्ट राष्ट्र राक्षस को देख के एकदम एकदम फुल ऑफ रिवेंज हो जाता है। तो ये सब जो है एक्सपीरियंस, टेक्निक्स सीख के और फिर उसको प्रैक्टिस कर कर के ये बहुत सुंदर एक फिर मुझे लगता है टेक्निक सीखते हैं, फिर टेक्निक को आप भूल जाते हैं और एक तरीके से एक उड़ान भरते हैं आप।
तभी मैं कहूँ ये क्लासिकल डांसर्स जो होते हैं स्पेशली भरतनाट्यम, उनकी आँख इतनी खूबसूरत <laughs> कैसे होती है, अब पता चला। <laughs> वैसे अच्छा म्यूज़िक और अच्छे डांस में आए दिन नए नए एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं, तो ऐसे में जो हमारे यूथ है, जो हमारी जनरेशन है अभी, वो आप क्या देखती हैं आने वाले फ्यूचर जो उनका भरतनाट्यम में, और जो इस लाइन में आना चाहते हैं क्लासिकल डांस में, उन्हें आप क्या पैगाम देना चाहेंगे?
हम्म। कि समय के साथ बद, बदलाव तो नियम है वो तो होगा ही। और मुझे लगता है बच्चे अपने तरीके से इसको इंटरप्रेट कर रहे हैं, इसको आगे ले जा रहे हैं और बहुत काम कर रहे हैं, कंटेंट को लेके भी, फॉर्म को लेके भी, प्रेजेंटेशन को लेके भी। और मुझे लगता है कि इसका बहुत उज्जवल भविष्य है और मुझे नहीं लगता है कि कोई ख़तरा है किसी और चीज़ से। जैसे बहुत लोग कहते हैं कि भाई और इतनी शैलियाँ आ गई हैं तो क्या क्लासिकल के लिए ऑडियंस, मुझे लगता है कि ऐसी कोई बात नहीं। अभी हम हाल ही में खजुराहो नृत्य उत्सव में हम लोग परफॉर्म करके आए हैं और इतने सारे लोग थे और जनरल ऑडियंस I, ये नहीं कि पारखी लोग थे, वो वो पहली बार नृत्य देख रहे थे और वो कह रहे थे मैं मैं वापस जाके मैं भी सीखूंगी। तो ये एक भावना जब आती है, एक नृत्य एक प्रोग्राम देख के आपको लगता है कि मैं भी जाके इसको सीखूंगी।
और क्लासिकल कोई भी म्यूज़िक है उसका बेस अगर आता हो तो बहुत अच्छा होता है आगे सीखने के लिए।
बिल्कुल।
मैम, आज आपके पास शोहरत है और इतनी कामयाबी है, फिर भी ऐसा कोई ख्वाब जो आप पूरा करना चाहती हैं?
वही है, मेरे को लगता है कि आ, हर भारतीय को अपने जो ट्रेडिशन है उसके लिए, उसको लेके बहुत गौरवान्वित अपने आप को महसूस कर लेना चाहिए। बहुत दुख होता है जब लोग बहुत बहुत घमंड के साथ कहते हैं कि मुझे तो क्लासिकल की कुछ नॉलेज ही नहीं है।
राइट। हम्म।
तब बहुत दुख होता है कि आपको खराब भी नहीं लग रहा है कि आपको क्लासिकल के बारे में कुछ पता नहीं, अपनी धरोहर के बारे में आपको नहीं मालूम।
रियली।
तो ये मुझे लगता है इसे हमें बदलना है और इसके लिए जो कुछ करना पड़ेगा नृत्य को लेके पेट्रनेज के तरीके से, अपने private sector, public sector, education, सारे सेक्टर्स को इसको ध्यान में रख के हमें इसको आगे ले जाना है।
इस मुकाम पे आ चुकी हैं आप और किन लोगों को आज आप याद करना चाहेंगी जो आपके पूरे सफ़र के दौरान आपके बेहद करीब रहे?
हमारे गुरुजन तो है ही हैं, क्योंकि उनके बिना तो आ, मैं ये सीख ही नहीं पाती। मेरे माता पिता हैं जो जो मेरे ख्याल से जिन्होंने अगर मुझे उस टाइम में नृत्य की शिक्षा विधिवत नहीं दी होती तो मैं नहीं कर पाती। उसके बाद मेरे हस्बैंड मेरे को ट्रैवलर रहे हैं, क्योंकि वो बहुत शौकीन हैं नृत्य के और संगीत के, तो हम लोग का बहुत बचपन से ही साथ रहा है और फिर हमारी शादी हुई, पहले दोस्ती हुई फिर शादी हुई <laughs> तो आ, साथ में हम लोग बहुत ट्रैवल कर रहे हैं। और नाट्य वृक्षा जो हमने संस्था भी शुरू की वो हाँ, it was a dream for both of us. और मेरे ख्याल से आज मैं सबसे ज़्यादा thank करना चाहूँगी अपने स्टूडेंट्स को, क्योंकि वो मेरी शक्ति हैं, वो मेरी ताकत हैं और मैं बहुत सीखती हूँ उनसे।
क्या बात।
तो मुझे लगता है कि अब मैं बहुत उन पे इन्वेस्ट करना चाहूँगी और उनको आगे ले जाना चाहूँगी।
रियली।
और हम लोग ग्रुप शोज़ भी करते हैं, मैं सोलो भी करती हूँ, तो ग्रुप शोज़ में हम लोग बहुत मस्ती भी करते हैं क्योंकि हम लोग ट्रैवल करते हैं साथ में। तो स्टूडेंट्स मेरे I think they are my pride.
बहुत खूब, बहुत खूब। नो डाउट आपके मैंने अभी डांस देखे, भरतनाट्यम बहुत खूबसूरत और मुद्राएं वगैरह एंड एक्सप्रेशन वेरी नाइस। आपकी आवाज़ भी बहुत खूबसूरत है। तो मैं चाहूँगी कोई भी फिल्मी गीत जो आपका फेवरेट हो वो आप मेरे लिए सुना दें, हम लोगों के लिए।
कुहू कुहू बोले कोयलिया, कुहू कुहू बोले कोयलिया, कुंज कुंज में भंवरे डोले, गुनगुन बोले आ, कुहू कुहू बोले कोयलिया।
वैसे ये मालकोस राग पे था, राइट? <laughs> ओके, भरतनाट्यम मैंने देखा, आप म्यूज़िक, इनके अलावा आपके और क्या-क्या आप करती हैं, क्या आपकी हॉबीज़ है, वो हम जानना ज़रूर चाहेंगे।
नृत्य के अलावा मैं आजकल इतना कुछ कर ही नहीं पाती हूँ, पढ़ती बहुत हूँ, कुछ भी जो मिलता है वो पढ़ने का शौक़ हमेशा ही रहा है और गाना सुनने का बहुत शौक़ है।
ओके,
अलग अलग तरीके के गाने सुनती रही हूँ, वेस्टर्न क्लासिकल से लेके सब कुछ सुनती हूँ, सारे जॉनर्स मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। और अम, अम, बाकी तो अ, मैं कुकिंग में डिज़ास्टर हूँ, किचन में ज़्यादा सक्सेसफुल <laughs> नहीं रही हूँ। लेकिन शोध कार्य करने में बहुत इंटरेस्ट है, जिसके वजह से मैं नए नए प्रोजेक्ट्स, नए नए कॉम्पोजिशंस और जो पुराने कॉम्पोजिशंस हैं उनको रिवाइव करना, ये सब करती रहती हूँ।
ओके,
तो मुझे लगता है उसी में समय एकदम निकल जाता है और
वक्त नहीं मिलता,
वक्त नहीं मिलता। और ट्रैवलिंग में अच्छा लगता है मुझे बहुत, travelling travelling I I love travelling, unlike my husband who doesn't like to travel, but I love to travel.
oh
और uh, क्योंकि हम लोग आर्टिस्ट हैं, मौका भी मिल जाता है और जहाँ जाती हूँ वहाँ पे थोड़ा बहुत घूम फिर के अपना सारा देख लेती हूँ। और अच्छी चीज़ें, क्राफ्ट्स की बहुत शौकीन हूँ, क्राफ्ट, टेक्सटाइल्स, सो जहाँ भी जाती हूँ कुछ ना कुछ उस जगह का कुछ ले लेती हूँ याद रखने के लिए उस जगह की।
ले आते।
तो ये सब शौक़ बहुत हैं। <laughs>
अभी आपने बताया कि आपके पार्टनर की बदौलत भी आप यहाँ तक पहुँची पेरेंट्स के अलावा, और आपको अपने पार्टनर के साथ, जैसे आपने बोला मेरे जो हस्बैंड हैं उनकी मेरी दोस्ती हुई और फिर हम साथ घूमने भी जाते हैं, तो वो थोड़ा किस्सा हम जानना चाहेंगे, क्या है? <laughs>
<laughs> बहुत पहले फैमिली फ्रेंड्स थे हम लोग, राजीव और मैं, और अम, अम, मेरी माँ और मेरी राजीव की माँ बहुत अच्छे दोस्त भी थे और हम लोग आते जाते रहते थे, मेरे प्रोग्राम्स में वो लोग भी आते थे, देखते थे एज ऑडियंस, तो एक रिश्ता तो था ही।
ओके,
लेकिन क्योंकि हम लोग के सारे इंटरेस्ट एक जैसे थे तो इसलिए मेरे को लगता है कि बहुत पहले राजीव ने डिसाइड कर दिया था कि he he actually went to my father very early and said that I want to marry your daughter. So my मेरे पिताजी ने कहा अच्छा पढ़ लिख लो, थोड़े थोड़े अपने पैर पे खड़े हो जाओ, फिर उसके बाद अगर if you still feel the same way तुम लोग uh, सोच सकते हैं। तो मुझे लगता है कि it is a long love affair that went and we ultimately got married. तो वो बहुत अच्छा दौर रहा था क्योंकि मुझे लगता है एक फ्रेंडशिप बन जाती है, एक अंडरस्टैंडिंग बन जाती है और पर्टिकुलरली डांस के लिए क्योंकि ये एक बहुत ही फिज़िकली एग्जॉस्टिंग एक चीज़ है और इसमें समय का कुछ ऐसा रहता नहीं है, बहुत ट्रैवल भी रहता है, तो मुझे इतना समझदार कोई मिल जाए जो साथ में चलने के लिए तैयार है तो मेरे ख्याल से ये थोड़ा सा आसान हो जाता है।
ओके। हाँ। बहुत अच्छा। बहुत खूब, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है आपकी। गीता जी, आपके जो भी ड्रीम्स हैं और आप जो आगे सोच रही हैं कि ये पूरा हो, वो हम दुआ करते हैं जल्द से जल्द आप जो भी चाहती हैं करना वो पूरा हो। और आप अपना कीमती वक्त निकाल कर यहाँ आई और हमसे बातें की, उसके लिए दिल से शुक्रिया।
धन्यवाद, थैंक यू.
तो Guftgoo में आज फ़िलहाल इतना ही। अगले हफ्ते एक और अजीम शख्सियत के साथ आपकी मुलाकात कराएंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। आदाब।